क्या तुम्हें राजकुमारी ईशा की कहानी पता है? पौरानिक गाथाओं में उसे मसीहा कहा जाता था कहा जाता था कि ये बच्ची जंग में होने वाली तबाही को रोकेगी वो एक नया दौर लाएगी जिसमें आमन और हमदर्दी होगी मुझे ऐसी दुनिया की यादें दी गई जो मैं कभी नहीं देखूंगा जिसमें अपने राजा से वफाधारी नहीं निभापाऊंगा और मुझे ऐसे बच्चे से प्यार है जिसे मैं बचा नहीं पाया क्या चाहते हैं वो अमसे सब कुछ मुझे वो मिल गई गाउ देने वाली मैं जंग में पैदा होई हो मुझे सिखाया क्या प्यार कमजोरी है इनसाफ और बदले में बहुत फर्क होता है बगावत का अंजाम भुकतना पड़ता है जरा एक मिनिट इसे महसूस करने दो सब रुको मुझे कोई तमाशा नहीं चाहिए हमारा ये मक्सद नहीं है बिगार हो हम दोनों ही डर को समझते है चलो नहीं दिखा दे कि हम तरते नहीं है चलो दिखा दे कि कोई बेडिया हमें रोक नहीं सकती राजा भी इंसान है और इंसान हार सकता है लेकिन एक गाथा अबिनाशी है वक्त आगया है जो तुम्हारे अपने है उनकी हफाज़त करो किसी पर कोई रहम नहीं तुम्हे से कौन है जो हमारे मकसद के लिए मरने को तैयार है झाल झाल झाल